प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बेसिक इंग्लिश पढ़ेंगे। तो इसमें क्या है कि हमें पढ़ना है कि ए और कैपिटल और स्मॉल ए का उच्चारण क्या होता है। तो हम अगर हम कहें कि हम ए को अ पढ़ें, यह भी सही है, लेकिन हम इन्हें देख रहे हैं तो यहाँ पर हम ए का उच्चारण क्या करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ए का उच्चारण ए ही होता है। इसे हम इंग्लिश में ए पढ़ते हैं, लेकिन अगर इसका उच्चारण करें हिंदी में तो इसे हम अ भी पढ़ते हैं और ए भी पढ़ते हैं। इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से पढ़ेंगे ए। ए ए का अर्थ है, हम इसे यहाँ पर समझाते हैं। यहाँ पर ए इस प्रकार से ए लिखा है तो इसे हम ए पढ़ते हैं, लेकिन इसका उच्चारण ए होता है। यह आपको समझ आ चुका होगा। तो आगे देखते हैं, दूसरा है बी और इसका उच्चारण होता है ब। ठीक उसी प्रकार सी है, सी का उच्चारण होता है क। ठीक आगे देखिए, डी का उच्चारण क्या होगा? ड। ई का उच्चारण क्या होगा? और ई का उच्चारण होगा ए। आगे हम देखते हैं एफ। एफ का उच्चारण होगा फ। नेक्स्ट है जी। जी का उच्चारण होगा ग। नेक्स्ट है एच, एच का उच्चारण होता है ह। नेक्स्ट है आई, आई का उच्चारण होता है ई। नेक्स्ट है जे, जे का उच्चारण होता है ज। नेक्स्ट है के, के का उच्चारण होता है क। नेक्स्ट है एल, एल का उच्चारण होता है ल। एम, एम का उच्चारण होता है म। नेक्स्ट है एन, एन का उच्चारण होता है न। नेक्स्ट है ओ, ओ का उच्चारण होता है ओ। नेक्स्ट है पी, पी का उच्चारण होता है प। नेक्स्ट है क्यू, क्यू का उच्चारण होता है क्व। नेक्स्ट है, देखिए क्यू का उच्चारण क्व होता है। नेक्स्ट है आर, आर का उच्चारण होता है र। नेक्स्ट है एस, एस का उच्चारण होता है स। नेक्स्ट है टी, टी का उच्चारण होता है ट। नेक्स्ट है यू, यू का उच्चारण होता है अ। नेक्स्ट है वी, वी का उच्चारण होता है व। डब्ल्यू का उच्चारण होता है वो। ये हमारा वो है और ये वो। नेक्स्ट है एक्स, एक्स का उच्चारण होता है एक्स, एक्स का उच्चारण होता है आधा क श कश। नेक्स्ट है वाई, वाई का उच्चारण होता है, वाई का उच्चारण है य। जेड का उच्चारण है जेड का उच्चारण है, यहाँ पर लिख देते हैं ज ज।